नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ अमित कुमार सिंह और मैं आपके लिए एक बार फिर से लेके आऊं विश्व कप 2019 की खबरें। का जो मुकाबला था वो लॉर्ड्स में खेला गया ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच। लेकिन आज का जो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले परिणाम जो था आज के मैच का, उसमें ये ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को 64 रनों से मात दे दिया। जी हाँ दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को 64 रनों से मात दे दिया आज के मैच में। सबसे पहले अगर मैं बल्लेबाजी की बात करूं तो ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी की और उनकी जो शुरुआत थी ऑस्ट्रेलिया की बेहद अच्छी रही, क्योंकि कप्तान एरॉन फिंच और डेविड वार्नर ने आज बहुत अच्छी शतकीय साझेदारी निभाई और 121 रन के लिए पहले विकेट के लिए साझेदारी की। हालांकि डेविड वार्नर ने अर्धशतक बनाया और मोइन अली की गेंद पर वो आउट हो गए थे। लेकिन उसके बाद जो ऑस्ट्रेलिया का जो कुल स्कोर था वो 285 तक पहुंचा। एरॉन फिंच ने विश्व कप 2019 में अपना दूसरा शतक भी लगाया और ऑस्ट्रेलिया के लिए 100 रन भी बनाए और कहीं ना कहीं जो ऑस्ट्रेलिया का स्कोर था उसे 285 रनों तक ले गया। ऑस्ट्रेलिया का जो स्कोर था 173 रनों पे एक विकेट था। उस वक्त लग रहा था ऑस्ट्रेलिया कहीं ना कहीं 350 का आंकड़ा छू लेगी, लेकिन इंग्लैंड के बॉलरों ने बहुत अच्छी कमबैक की और ऑस्ट्रेलिया को 285 पर रोक दिया। उसके बाद जवाब में उतरी इंग्लैंड की टीम, जब बैटिंग करने उतरी तो उनकी शुरुआत काफी खराब हुई, क्योंकि बेहनड्रॉफ ने दूसरी ही गेंद पर विकेट ले लिया था और उसके बाद जो इंग्लैंड के लिए जो रूट जो बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं वो जब बल्लेबाजी करने आए, उन्हें मिचेल स्टार्क ने 8 रनों के नीचे स्कोर पर एलबीडब्ल्यू कर दिया था। इस तरह से जो इंग्लैंड की पूरी टीम थी वो आज 44.4 ओवर में 221 रनों पे ऑल आउट हो गई इंग्लैंड की तरफ से। हालांकि बेन स्टोक्स ने अच्छी पारी खेली, उन्होंने अर्धशतक बनाया, लेकिन एक बार फिर ऑस्ट्रेलिया की तरफ के जो अगर गेंदबाजी की बात करें तो बेहनड्रॉफ ने आज 5 विकेट निकाल दिए और मिचेल स्टार्क शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। मिचेल स्टार्क ने भी अपने टीम के लिए 4 विकेट निकाला। दोनों जो स्टार्टिंग के ओपनर गेंदबाज थे ऑस्ट्रेलिया ने, दोनों ने मिलकर 9 विकेट ले लिए और इंग्लैंड को 64 रनों से मात दे दिया। आज के मैच में मैन ऑफ the match के लिए कप्तान एरॉन फिंच को चुना गया उनके शानदार शतक के लिए। मैं सबसे खास बात एक बात आपको बताऊं दोस्तों कि ऑस्ट्रेलिया 2019 में सेमीफाइनल में पहुंचने वाली पहली टीम हो गई है। उनके 7 मैच में 12 अंक हो गए हैं और इंग्लैंड के लिए अब जो रहा है वो कठिन हो गया है, क्योंकि इंग्लैंड के भी 8 अंक है और उन्हें 2 मैच उनके बचे हैं भारत के साथ और न्यूजीलैंड के साथ। अब इंग्लैंड को सेमीफाइनल पहुंचने के लिए भारत और न्यूजीलैंड दोनों को मैचेस हराने पड़ेंगे, तब जाके कहीं इंग्लैंड जो है वो सेमीफाइनल में क्वालिफाई कर पाए, सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर पाएगा। बहरहाल देखना होगा दोस्तों कि इंग्लैंड की जो राह वो इतनी आसान नहीं होने वाली है, क्योंकि इंडिया टीम भी जो बहुत अच्छे फॉर्म में है, न्यूजीलैंड भी जो अभी अजय बढ़त बनाई हुई है। तो देखना ये होगा कि इंग्लैंड के लिए जो मुकाबला है, आने वाला मुकाबला वो कैसा रहेगा। बने रहिए दोस्तों, बाकी जानकारी के लिए मेरे साथ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।